ओम शांति। संगम युग पर शिव बाबा हम आत्माओं के लिए मांझी बनकर आए हैं। हमें कलयुग के एक छोर से निकाल संगम युगी बोट पर बिठाकर सतयुग के छोर तक ले जाने के लिए हम यात्रियों को ये ज्ञान दे रहे हैं। हम आत्माएं जब इस बोट पर बैठकर अपने जीवन की नैया उस मांझी के हवाले छोड़ देते हैं तो बहुत सहज और निश्चिंत होकर उस पार पहुंच जाते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 30 जून 2022 के बाबा के महावाक्यों को। हमें बाप की किस प्रतिज्ञा पर पूरा पूरा चलना है? धरत परिये धर्म न छोड़िए। हम रूहानी यात्रा यात्रा पर तीखे जा रहे हैं, उसकी निशानी क्या है? बुद्धि में स्वदर्शन चक्र फिरता रहेगा, सदा बाप और वर्षे के सिवाय और कुछ भी याद नहीं होगा। संगम युग पर आकर शिव बाबा कौन से कर्तव्य करते हैं? भटकने से छुड़ाते, सबको गोरा बनाते, सबका उद्धार करते, ज्ञान योग सिखलाते, स्वर्ग का मालिक बनाते, सतयुग स्थापन करते, मुक्ति जीवन मुक्ति में ले जाते, झूठ खंड को सच खंड बनाते, सतयुग में ले जाने का पुरुषार्थ कराते, राधे कृष्ण और उनकी राजधानी को जगाते। Aaj ki Murli के अनुसार शिव बाबा की महिमा इस प्रकार है। साजन, सबसे श्रेष्ठ, ज्ञान सागर, अकाल मूरत, बेहद का बाप, सत्य परमात्मा, सत श्री अकाल, स्वर्ग का रचयिता, गीता का भगवान, हेवनली गॉड फादर। किसको क्या कहा जाता है? ज्ञान को अमृत, सतयुग को स्वर्ग, विकार को पॉइजन, चक्र को हिस्ट्री ज्योग्राफी, फादर को सत श्री अकाल, गीता को सर्वशास्त्रमयी शिरोमणि, संपन्न रहने वालों को मास्टर दाता, यहाँ का कुछ न दिखाई देने को यथार्थ याद। Aaj ki Murli के अनुसार कॉन्ट्रास्ट की बातें। ज्ञान है अमृत, विकार है पॉइजन। ज्ञान यज्ञ एक ही है, बाकी सब हैं मटीरियल यज्ञ। एक सतगुरु तारने वाला है, बाकी सब डुबोने वाले हैं। विनाशी खजाना देने से कम होता है, अविनाशी खजाना देने से बढ़ता है। यदि बाप की याद में रहकर भोजन खाते हैं तो उससे क्या फायदे होंगे? ज्ञान की धारणा होगी, खुशी का पारा चढ़ा रहेगा, याद की आदत पड़ जाएगी।
विशाल बुद्धि बच्चों की निशानी क्या है? अच्छी रीति समझते हैं, धारणा करते हैं। अंतिम विनाश की सीन देखने के लिए क्या पुरुषार्थ करें? अपनी स्थिति को अचल अडोल बनाना। हम बच्चों को किन बातों को धारणा में लाना है? बाप से जो प्रतिज्ञा की है उस पर अटल रहना है। भोजन बहुत शुद्धि से दृष्टि देकर स्वीकार करना है। अंदर में कोई भी खामी हो तो उसे चेक कर निकाल देना है। बाप अथवा साजन की याद में खुशी खुशी भोजन खाना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। बाबा ने आज हमें सेल्फ चेकिंग के लिए होमवर्क दिया है। अपने अंदर की छिपी हुई खामियों को चेक करके निकालना है और सारा ही दिन बाबा की याद में रहकर दृष्टि देकर भोजन स्वीकार करें। ओम शांति।